हेलो एवरीवन, आज हम बात करेंगे फ़र्स्ट सेमेस्टर का जो CLASSIC SANSKRIT LITERATURE का पेपर है उसमें किस तरह के क्वेश्चन आते हैं। जो POETRY वाला है, ध्यान देना, जिसमें POETRY का है, हम्म, जैसे, उम, कुमार संभवम, किरातार्जुनीयम में सारे जो चीज़ें होती हैं उसका उसमें कौन कौन से क्वेश्चन होते हैं। देखो, अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, बेल आइकन दबा सकते हैं, नोटिफिकेशन मिलते रहे। देखो, इसमें जो हम चीज़ बताऊंगा अधिकतर पैटर्न वही होता है, सेम होता है, इंग्लिश या संस्कृत या हिंदी किसी भी एक पैटर्न में आप दे सकते हैं। और हाँ, जो पेपर मैं बताऊंगा ना उसे ध्यान से पढ़ना, क्योंकि अधिकतर क्वेश्चन वही रिपीटेड होता है, किस तरह से आते रहते हैं वो। देखो, इसमें जो पहला क्वेश्चन है वो अनुवाद लिखने के लिए आता है, और अनुवाद लिखने के लिए तो आपको पता है क्या होगा कि पहले अर्थ, अ, पहले संदर्भ लिखना है, प्रसंग लिखना है, अर्थ लिखना है। जब, जब अनुवाद क्वेश्चन जो आता है, इसी तरह ये देख लीजिए, वागर्थावि संपृक्त पहला ही है, मंत्र अधिकतर ये आता रहता है। तो एक बात का ध्यान रखना, ठीक है, कि अगर अर्थ पूछता है, ऐसे दो तीन क्वेश्चन होंगे, अर्थ पूछता है तो उसमें संदर्भ, प्रसंग और अर्थ लिखना है, ठीक है, तीन चीज़ें लिखनी है। और देखो जिसमें व्याख्या पूछता है, ये देखो निम्नलिखित की व्याख्या की, और जिसमें व्याख्या करना है उसे तो आपको पता है व्याख्या भी लिखनी है, तो उसमें उससे पहले क्या क्या लिखना है, संदर्भ, प्रसंग, अर्थ, उसके बाद व्याख्या लिखनी है। व्याख्या पूछता है तो चार चीज़ें लिखनी है, और अनुवाद पूछता है आपको तो आपको तीन चीज़ें लिखनी है, संदर्भ, प्रसंग और अर्थ, ठीक है। ये दो, दो तीन क्वेश्चन तो ऐसे ही आते हैं। <clears throat> देखो तीन या चौथा क्वेश्चन भी वही है, व्याख्या कीजिए। तो चार क्वेश्चन जो होते हैं उसी के आते हैं, सभी के मिला के आपस में जो कुमार संभव है, नीति शतकम, सारी चीज़ें हैं जो <clears throat> इसी तरह मिला के आती है। एक क्वेश्चन आता है एक एक नंबर क्वेश्चन कि आप जब नीति शतकम पढ़ेंगे तो उसमें ये सारी चीज़ें हैं, तो उसमें से आता है, ठीक है। अधिकतर कोई पैटर्न नहीं, आप समझ जाओगे यार एक एक नंबर के होते हैं। देखो जो पांचवा क्वेश्चन है ना, उसमें निम्नलिखित चार पर व्याकरण संबंधी टिप्पणी लिखी। देखो पंडितान, बसून, ये सारी चीज़ें जो है ना इसमें टिप्पणी लिखने के लिए आता है, ज़्यादा कुछ इसमें सोचने की जरूरत नहीं। छठा क्वेश्चन पे आता है, ठीक है। छठा क्वेश्चन, छठा क्वेश्चन जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर शायद दस नंबर का एक क्वेश्चन होता है मुझे लग रहा है, अ, नहीं नहीं आठ नंबर का है, तो दो करने हैं इसमें, ठीक है। निम्नलिखित में से किन्हीं दो प्रश्नों का होते हैं। अ, दूसरा <clears throat> दुर्योधन की शासन व्यवस्था, ये तो आपने पढ़ा होगा, उसमें ज़्यादा लिखने की जरूरत मेरे हिसाब से आपको रघुवंशी राजाओं के गुणों पर प्रकाश डालिए। रघुवंशी राजाओं का ऐसा क्वेश्चन है जो हमेशा आता है और आपको रटा भी होगा, पढ़ भी सकते। कुमार संभव के अनुसार पार्वती तपस्या, पार्वती के तपस्या का वर्णन तो भाई रट लेना, ठीक है, हमेशा आता है। मूर्ख पद्धति का वर्णन ये भी रट लेना, क्वेश्चन यहाँ पे है, ठीक है। काव्य शैली हमेशा आता है। और सातवां जो है तो महाकाव्य के बारे में तो हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है, और गीत काव्य के उद्भव विकास का विवेचन कीजिए। तो देखो जो जाहिर सी बात है, काव्य का पेप-, पेपर है लिटरेचर का, तो वो POETRY में तो उसमें एक जो, जो POETRY पढ़ाई जाती है उसमें शुरुआत में दिया रहता है महाकाव्य किस तरह लिखे जाते हैं, किस तरह से नहीं। तो जो पेपर का पैटर्न है आप दो तीन साल का देखेंगे वही होगा। अगर इस बार ओ बी होता है, एक बार ध्यान रखना, अगर ओ बी होता है तो श्लोक कोशिश करिएगा कि नहीं आएगा श्लोक, उसमें लॉन्ग आंसर क्वेश्चन आएंगे, क्योंकि श्लोक लिखने में बहुत टाइम लगता है। हो सक-, आ भी सकता है, आने का चांस सिर्फ पाँच परसेंट है, ठीक है। बाकी जो आएंगे लॉन्ग क्वेश्चन आएंगे, तो आप लॉन्ग क्वेश्चन की तैयारी कीजिए अगर होता है तो, नहीं तो सब पेपर ऐसे ही आएगा। Thank you, thank you so much.